हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम class 5 की मैथमेटिक्स की वर्कशीट नंबर 20 करने वाले हैं। डेट है इसकी थर्टीन ऑफ जुलाई 2021। और इसको शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Mindboostingclasses को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए। शुरू करते हैं वर्कशीट को। सुनीता का संख्या खेल, वर्कशीट का ये टॉपिक है, ठीक है। मैथ की आपकी वर्कशीट है। तो हेलो बच्चों, आप सभी कैसे हो? आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। आज सुनीता घर की सफाई कर रही थी। उसे सफाई करते हुए लूडो का एक पासा, पासा यानी डाइज, ये होते हैं डाइज, देख रहे हैं ना आप, ये डाइज होते हैं, ठीक है। तो क्या हुआ, सुनीता घर की सफाई कर रही है, उसे सफाई करते हुए लूडो का डाइज मिल गया, पासा मिल गया। तो उसका जो डाइस था ना, उसने सोचा कि चलो खेल लेते हैं इस डाइस से। उसने पासे यानी डाइस को हिलाकर जमीन पर गिराया। हर बार जो संख्या आ रही थी वह उसको लिखने लगी, ठीक है। अरे वाह, ये तो बड़ी संख्या छह आ गई। अब उसे लगा कि मैं छह से बड़ी संख्या बना सकती हूँ। उसने पास के दो बार, उस, उसने पासे को दो बार हिलाकर संख्या बनाने का सोचा। सुनीता ने जब पहली बार पासा यानी डाइज हिलाया तो एक आया, उसके बाद दूसरी बार में चार आया। उसने दोनों संख्याएं अपनी कॉपी में लिख ली। उसने इन दो संख्याओं को मिलाकर चौदह लिखा, ठीक है। तो देखते हैं, उसने सोचा कि वह इतनी इन्हीं दोनों संख्याओं से एक नया नई संख्या और भी बना सकती है, फोर वन। सुनीता ने इस खेल को आगे बढ़ाते हुए कुछ संख्याएं और बनाने की प्रयास की। आप भी नई संख्याएं बनाने में सुनीता की मदद कीजिए। तो यहाँ पर क्या है, देखिए चौदह आया था, ठीक है। वन और पहली बार उसके पासे में एक आया, फिर चार आया, ठीक है। एक और चार को मिला के उसने चौदह लिख दिया। अब चौदह से दूसरी संख्या कैसे बन सकती है? अगर हम चार को पहले रख दें और एक को चार की जगह पर रख दें, है ना, तो ये फोर वन बन जाएगी इसी से दूसरी संख्या। तो इस प्रकार का ना वो खेल खेल रही है, तो हम भी मदद करते हैं उसकी। देखते हैं हम लोग, पासे डाइस पर आए अंक, दो अंकों से बनने वाली संख्याएं। दो अंकों से बनने वाली संख्याओं को आरोही क्रम यानी छोटी संख्या से बड़ी संख्या की ओर में लगाइए, बड़ी संख्या। तो देखते हैं कैसे करना है। देखिए यहाँ पर बताया गया है कि जब वो जो है ना सुनीता, उसने डाइस फेंका तो पहली बार उसके छः और दो आए। अब इन दोनों को जब हम जोड़ेंगे ना, छः और दो को, मतलब ऐसे वाला जोड़ना नहीं है, बस ऐसे ही जोड़ देना है। देखिए सिक्स और टू क्या बन जाएगा, ये सिक्सटी टू, ठीक है। सिक्स और टू से हमने सिक्सटी टू बना दिया। उसके बाद सिक्सटी टू से हम ट्वेंटी सिक्स भी लिख सकते हैं सिक्सटी टू को। अगर हम दो को छः की जगह पर रख दें और छः को दो की जगह पर रख दें तो ये छब्बीस यानी ट्वेंटी सिक्स बन जाएगा, है ना। ये तो होगा।
ठीक है, तो हमने ऐसे लिख दिया, दोनों बना दी। उसके बाद यहाँ पर हमें आरोही क्रम में लगाना है इनको, यानी असेंडिंग ऑर्डर, छोटी संख्या से बड़ी संख्या की ओर इन्हें रखना है। तो इन दोनों में छोटी कौन सी है? 26 यानी 26, और 26 से बड़ी 62। तो पहले हम 26 लिखेंगे, फिर 62 लिखेंगे। अब 26 और 62 में से बड़ी संख्या कौन सी है? 62। तो यहाँ पर हम बड़ी संख्या हमसे पूछी गई है तो हमने यहाँ 62 लिख दिया। ठीक है ना। अभी हम आगे और क्वेश्चन करेंगे ना तो आपको समझ आ जाएगा सब। देखते हैं अगली बार जब सुनीता ने अपना डाइस फेंका तो उसके में छह, तीन और चार आया। ठीक है, तीन और चार यानी तीन और चार थर्टी फोर बन गए, है ना। तो थर्टी फोर तो हमने लिख दिया, तीन और चार थर्टी फोर। और, और क्या बना सकते हैं हम इससे? अगर हम चार को तीन के स्थान में रखें और तीन को चार के स्थान पे रखें तो ये हमारा फोर्टी थ्री बन जाएगा, है ना। तो फोर्टी थ्री और थर्टी फोर दो संख्याएं हो गई। अब इनमें से सबसे छोटी संख्या है थर्टी फोर, इसको पहले रख देते हैं, इससे बड़ी है फोर्टी थ्री, इसको बाद में रख देते हैं क्योंकि हमें छोटी से बड़ी संख्या की ओर में इन्हें लगाना है। तो थर्टी फोर और फोर्टी थ्री हो गया। थर्टी फोर और फोर्टी थ्री में बड़ी संख्या कौन सी है? फोर्टी थ्री है, तो यहाँ फोर्टी थ्री आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट है, नेक्स्ट आरोही का वन और पाँच आया, आरोही नहीं सुनीता का वन और पाँच आया, तो वन और पाँच यानी पंद्रह बन गया। ठीक है, पंद्रह। अब पंद्रह में और क्या बन सकता है? पंद्रह में पाँच को एक की जगह और एक को पाँच की जगह रखें तो बन जाएगा ये फिफ्टी वन। ठीक है, तो ये देखिए फिफ्टी वन और फिफ्टीन ये दो बन गई। अब फिफ्टी छोटा है तो उसको पहले और फिफ्टी वन बड़ा है तो उसको बाद में आरोही क्रम के अनुसार रखेंगे। अब फिफ्टीन और फिफ्टी वन में सबसे बड़ा फिफ्टी वन है तो यहाँ फिफ्टी वन आ जाएगा। सिंपल। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, इसमें और अच्छी तरीके से समझ में आने वाला है। अब सुनीता को इस खेल में और मजा आने लगा। उसने सोचा कि क्यों ना मैं तीन बार इस पास से यानी डाइस को हिलाऊं और तीन संख्याओं से एक नई संख्या बनाऊं। सुनीता के पास से पर आई संख्या को मिलाकर संख्याएं बनाई हैं। आप भी अलग-अलग संख्याएं बनाने में सुनीता की मदद कीजिए। तो चलिए मदद करते हैं। देखिए, देखने में मुश्किल लग रहा होगा, बहुत इजी है, समझेंगे हम एक साथ, आ जाएगा एकदम, बहुत इजी है। जैसा आपने ऊपर किया ना वैसा ही है ये भी। देखिए डाइस पर आए अंक, डाइस पर आए अंक पहली बार सुनीता के पाँच, तीन और दो आए हैं। ठीक है, अब तीन अंकों से बनने वाली संख्याएं पाँच, तीन और दो को मिलाकर अगर हम बना दें तो क्या बन जाएगा? एक और मैं पेज ले लेती हूँ, फाइव थर्टी टू, राइट। तो देखिए फाइव थ्री टू को मिला दें तो ये फाइव थर्टी टू बन जाएगा। अब क्या कीजिए आप, इससे कितनी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या हम बना सकते हैं उतनी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या बनाने की आप कोशिश कीजिए। दो को हम ना सबसे पहले रख देते हैं, दो को सबसे पहले, ठीक है, और पाँच को सबसे आखिर में।
और बीच वाले को हम बीच में ही रहने देते हैं। तो एक और संख्या बन गई ना हमारी टू फाइव थ्री। अगर इसको उल्टा लिखें तो ये टू थ्री फाइव हो जाएगा, दो को पहले, तीन को उसके बाद में और पाँच को आखिर में, तो ये टू थ्री फाइव और बन गया। तो ऐसी कितनी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या बन सकती है ना, आप बनाते जाइए। क्या क्या बन सकती हैं? दो पहले हमने रख दिया, ठीक है। अब देखिए, आप बस समझने की कोशिश कीजिए। अब हम तीन से बनाते हैं, तीन। अब हम तीन को पहले रखेंगे, ठीक है। तीन को हमने पहले रख दिया, पाँच को तीन के बाद रख दिया और दो को आखिर में रख दिया, ठीक है। अब हम पहले तीन को रख रहे हैं और दो को दो को इधर रख रहे हैं और पाँच को आखिर में रख रहे हैं, ठीक है। तीन से भी स्टार्टिंग हो गई, दो से भी स्टार्टिंग हो गई। अब हम पाँच को आगे रखेंगे और फाइव थ्री टू तो है ही, और फाइव फिर टू को यहाँ रख देते हैं और थ्री को इसके पीछे रख देते हैं, फाइव टू थ्री। मतलब इन तीनों से ना हम इतनी, देखो मैंने कितनी सारी संख्या बनाई, एक दो तीन चार पाँच छः, छः संख्याएं बना ली मैंने। तो इस प्रकार से तीन डिजिट आपको मिल रही हैं, उन्हें उलट पुलट करके किसी संख्या को इधर रखे, किसी संख्या को उधर रख के आपको नंबर्स बनाने हैं। सिंपल। तो फाइव थ्री और टू इन तीनों संख्याओं से देखिए कितने सारे नंबर इन्होंने बना दिए हैं। अब इन सब नंबर में से सबसे छोटा नंबर कौन सा है यहाँ पर? टू थ्री फाइव है, तो वो सबसे पहले, ठीक है, टू थ्री फाइव लग रख दिया हमने। टू थ्री फाइव से बड़ा कौन सा है? यहाँ पर देखो टू फाइव थ्री, इसको फिर हम सेकंड नंबर पे रख देंगे। अब टू फाइव थ्री से बड़ा कौन सा है? थ्री टू फाइव, तो थ्री टू फाइव को हम तीसरे नंबर पर रख देंगे। थ्री टू फाइव से बड़ा कौन सा है बताइए, बहुत ईजी है, थ्री फाइव टू, तो थ्री फाइव टू इधर आ जाएगा। थ्री फाइव टू से बड़ा फाइव टू थ्री है, फाइव टू थ्री से बड़ा फाइव थ्री टू है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें आरोही क्रम में इनको लगाना है। आरोही क्रम यानी असेंडिंग ऑर्डर में, छोटी संख्या से बड़ी संख्या की ओर, ठीक है। तो हमने लगा दिया। तो अब इन सब में से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? फाइव थ्री टू, ठीक है। तो फाइव थ्री टू हम इधर लिख देंगे। बहुत सिंपल है, जैसा हमने ऊपर किया दो डिजिट के साथ, ऐसा तीन डिजिट के साथ है। Four six one, four six one से कितनी अलग अलग प्रकार की हमने संख्या बना ली। संख्याएं बनाने के बाद इनको छोटे से बड़े क्रम की ओर हमने लगा दिया। सबसे छोटा पहले, फिर उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा और फिर सबसे बड़ा। इस प्रकार से हमने इसे छोटी संख्या से बड़ी संख्या की ओर लगा दिया इन नंबर्स को। उसके बाद इन सब में से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? जिसकी स्टार्टिंग बड़ी हो, है ना, सिक्स, सिक्स फोर वन सबसे बड़ी है, ठीक है। मतलब सब में से सबसे बड़ी हमें इधर लिख देनी है, ठीक है। उसके बाद थ्री फाइव टू से अलग अलग प्रकार की संख्याएं बनाई, इन्हें फिर छोटे से बड़े की तरफ लगा दिया और उसके बाद इन सब में से सबसे बड़ी संख्या को इधर लिख दिया। उसके बाद सिक्स फाइव फोर है, सिक्स फाइव फोर से अलग अलग प्रकार की संख्याएं बनाई और इन अलग अलग प्रकार की संख्याओं को हमने छोटे से बड़े के क्रम की ओर लगा दिया।
और उसके बाद इन सब में से सबसे बड़ी डिजिट कौन सी है? सिक्स फाइव फोर ठीक है, सब में से सबसे बड़ा हमें इधर लिखना है। तो इस प्रकार से ये पूरा हमारा पूरा हो जाता है और ये हमारी worksheet भी फिनिश हो जाती है। छोटी सी है, लेकिन प्रैक्टिस करने की आपको बहुत ज़रूरत है। तो अगर आपको समझ नहीं आ रहा ना तो आप प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस से आपको समझ आ जाएगा। ठीक है, और अगर कोई और डाउट है तो कमेंट में पूछ लीजिएगा। और हाँ बच्चों, आप बिल्कुल सब्सक्राइब नहीं कर रहे चैनल को, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर हम मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.